Today I will discuss about IGNOU assignment question number 6. Find the approximate value of under root 3 0.99 up to 4 place of a decimal. ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। <clears throat> Now let y equal to f of x, और f of x क्या है हमारे पास, x raised to power one by three. ठीक है, जो ये टर्म है इसको हम पहले सपोज कर लेते हैं x raised to power one by three. ठीक है, आपको पता है कि अंडर रूट एक्स का मतलब क्या होता है, x raised to power one by two. ठीक है, अगर अंडर रूट लगा हो और उसके ऊपर थ्री लिखा हो, ठीक है, तो उसका मतलब होता है x raised to power one by three होता है। ठीक है, now where x equal to one and delta x, ठीक है, x equal to one and the delta x equal to क्या है आपके पास, minus of zero point zero one हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> now on differentiating with y, ठीक है, वाई को डिफ्रेंशिएट करना है आपने विद रिस्पेक्ट टू एक्स करना है। ठीक है, ये आपका वाई है, ठीक है, और इसको डिफ्रेंशिएट करना है आपने with respect to x differentiate करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, d y over d x equal to d over d x y. ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, ये हो जाएगा आपका d over d x, y क्या था हमारे पास, x raise to power one by three, तो यहाँ पे लिख देंगे हम <clears throat> x raise to power one by three. ठीक है, उसके बाद हमारे पास एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, तो उससे हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा one by three x raise to power one by three minus one. ठीक है, जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है वो क्या होता है हमारे पास, d of x raise to power n equal to n x raise to power n minus one होता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका equal to one upon three x raise to power, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस टू ओवर थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या वैल्यू आई, जब हम इस x raise to power minus two over three को डिनोमिनेटर में ले जाएंगे तो वो हो जाएगा हमारा one raise one divided by three x raise to power two by three हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, now using, now using delta y equal to d y over d x and delta x, ठीक है, <clears throat> डेल्टा एक्स, तो ये हो जाएगा, देखो d y over d x की वैल्यू हमारे पास क्या है, ये है one upon three x raise to power two by three into, और डेल्टा एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो वन। ठीक है, ये है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, if x equal to one, ठीक है, अगर एक्स क्या है हमारे पास वन है, अगर एक्स वन है हमारे पास तो यहाँ पे वन पुट करेंगे हम। ठीक है, वन पुट किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा zero point zero one divided by three, और जब इसको सॉल्व करेंगे हम तो हमारे पास आएगा minus zero point zero zero three three. ठीक है, जब इसको हम थ्री से डिवाइड कर देंगे तो इतना क्लियर है। नेक्स्ट है, we know that delta y equal to f of x plus delta x minus f of x. ये चीज़ हमने कहाँ पढ़ी थी, ये पढ़ी थी हमने जब इसका first order principle of derivative निकालते थे, ठीक है, या डिफ्रेंशिएट करते थे, वहाँ पे हमने ये चीज़ पढ़ी थी, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, जब इसकी वैल्यू पुट करेंगे हम f of x plus delta x, ठीक है, तो ये देखो हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या था, हमारे पास एफ ऑफ एक्स था यहाँ पे x raise to power one by three, ठीक है। तो हमने इसको, ये जो एक्स है इसको रिप्लेस करना है किसके साथ, एक्स प्लस डेल्टा एक्स के साथ इसको रिप्लेस करना है, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे, जब इसको रिप्लेस किया तो ये हो जाएगा x plus delta x whole raise to power one by three और यहाँ पे minus x raise to power one by three, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। एफ ऑफ एक्स हमारे पास ये है, तो हमारे पास f of x plus delta x क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, है ना। और डेल्टा वाई इक्वल टू, जब हम x equal to one put करेंगे, ठीक है, तो डेल्टा वाई क्या आ जाएगा, वन प्लस, ठीक है, और हमारे पास जो डेल्टा एक्स है उसकी वैल्यू क्या है हमारे पास, minus zero point zero one है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका one plus minus zero point zero one, ठीक है, और raise to power one by three और यहाँ पे वन बाई थ्री, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में देखो ये हो जाएगा डी वाई इक्वल टू, ठीक है, minus zero point zero three three. जो डी वाई था हमारे पास वो क्या थे हमारे पास, d y equal to zero point zero zero three three equal to ये हो जाएगा आपका zero point nine nine one by three, ठीक है, और माइनस का वन। अब देखो ये जो टर्म है इसको हमने एक तरफ रहने दिया यहाँ पे, ठीक है, इसको इस तरफ रहने दिया, और जो वाक्य का माइनस वन था इसको हम दूसरी तरफ ले गए तो ये प्लस का हो गया, तो ये हो जाएगा आपका one one minus zero point zero zero three three, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दस द अप्रोक्सीमेट वैल्यू ऑफ, तो इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, ठीक है, जब इसको हमने माइनस किया तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या होती हो, हो गई थी आपके पास zero point nine nine seven, तो ये आपकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू है फोर डेसिमल प्लेसेस तक, ठीक है। तो ये क्या है आपका आंसर है, ठीक है, इस क्वेश्चन का ये आपका आंसर है, ठीक है। नाउ इसी क्वेश्चन का हम सेकंड पार्ट करते हैं, ठीक है, सिक्स क्वेश्चन का सेकंड पार्ट करते हैं, वो है आपका differentiating y with respect to x in the following cases, ठीक है। यहाँ पे क्या है, दो केसेस हैं, तो हम फर्स्ट केस सॉल्व करते हैं पहले। हमारे पास दिया गया है y equal to under root of sine and under root of x, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, एक फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारे पास गिवन क्या है, गिवन है हमारे पास y equal to under root of sine and under root of x, ठीक है। Now differentiating with respect to x, ठीक है, जो y है इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x, we get, तो हमें पता होता है, <coughs> ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्मूला हमें पता है d over d x, x raise to power n क्या है हमारे पास, n x raise to power n minus one, ये है, ठीक है। और डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स हमारे पास क्या होती है, कॉस एक्स होती है, ठीक है। जब हमने ये फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, d y over d x equal to one upon two under root of sine under root x, ठीक है। <clears throat> जब इसको सॉल्व करेंगे हम तो ये क्या हो जाएगा, ठीक है, अंडर रूट का मतलब वन बाई टू होता है, तो ये क्या हो जाएगा वन बाई टू यहाँ पे आ जाएगा, ये हो जाएगा साइन अंडर रूट एक्स, ठीक है, whole raise to power minus one by two, ठीक है। जब हमने माइनस वन बाई टू को नीचे ले गए, ठीक है, डिनोमिनेटर में, तब हमारे पास ये टर्म आएगी, है ना। और ये होगा, उसके बाद क्या हो जाएगा डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स, ठीक है। इसके साथ ही क्या होता है आपका डिफ्रेंशिएशन ऑफ एक्स और विद रिस्पेक्ट टू जो जिसके साथ आप डिफ्रेंशिएट करें, ठीक है। तो differentiation of sine under root x, ठीक है, उसको डिफ्रेंशिएट किया तो अंडर रूट एक्स, एक्स की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, कॉस होती है ना। तो ये आ गया आपका कॉस ऑफ अंडर रूट एक्स, ठीक है, ठीक है। तो ये आ गया आपका कॉस ऑफ अंडर रूट एक्स। और <clears throat> अब यहाँ पे देखो एक एक्स भी है यहाँ पे, है ना, अंडर रूट एक्स भी है, तो हम इसको भी डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो ये आपके डिफ्रेंशिएशन के कुछ रूल्स होते हैं, इसको आप ध्यान से पढ़ें, है ना। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास निचले स्टेप में क्या आएगा, ये हो जाएगा आपका कॉस ऑफ अंडर रूट एक्स और divided by two under root of sine under root x, ठीक है। और यहाँ पे फिर से वो यही रूल लग जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा one by two x raise to power minus one by two, ठीक है। जब आप इसको इस वाले रूल को यहाँ पे अप्लाई करोगे, है ना, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर, ये हो जाएगा आपका कॉस अंडर रूट एक्स, ठीक है, cos under root x divided by two into two four under root x, और ये हो जाएगा आपका under root of sine under root of x, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट पार्ट का क्या हो गया, आंसर आ गया, ठीक है। वैसे ही ये आपका सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट में क्या है, y equal to e raise to power sine x plus x and ये आपका नॉर्मल लॉगरिथम एक्स है, ठीक है, ये आपका लॉग है, ठीक है, नॉर्मल लॉगरिथम ऑफ एक्स है। तो यहाँ पे देखो y equal to e raise to power sine x, ठीक है, y equal to e raise to power sine x plus x raise x of normal logarithm of x है, ठीक है, ये आपके पास y है। <clears throat> अब आपको पता होना चाहिए कि, अ, differentiation of e raise to power x यानी exponential raise to power x क्या होती है, हमेशा एक्सपोनेंशियल एक्स ही होती है, ठीक है। और यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे एक्स आपके पास कुछ और दिया हो, ठीक है, तो उसकी हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक्स था विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे कॉस होता है with, with respect to x करते हैं तो यहाँ पे क्या आना था, माइनस साइन एक्स आना था, ठीक है। <clears throat> और आपको ये भी पता होना चाहिए डिफ्रेंशिएशन ऑफ लॉग एक्स क्या होती है, लॉग एक्स की डिफ्रेंशिएशन होती है आपकी वन बाय एक्स होती है, ठीक है। नाउ <clears throat> अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे लगेगा आपका प्रोडक्ट रूल, प्रोडक्ट रूल लगेगा तो ये होता है differentiation of u and v, differentiation of u v equal to, अब यहाँ पे देखो ये first function as it is, differentiation of the second function plus second function as it is और differentiation of the first function, ये होता है आपका प्रोडक्ट रूल, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, है ना। तो ये हो जाएगा d y over d x, ये हो गया आपका first function e raise to power sine x, ठीक है, differentiation of cos x plus, और यहाँ पे आ जाएगा आपका ठीक है, e raise to power sine x इस वाले फॉर्मूले को जब हमने अप्लाई किया तो पहले फंक्शन वही रहता है, उसका डिफ्रेंशिएशन ऑफ जो हमारे पास ई की पावर होगी, ठीक है, तो ये हो गया differentiation of cos x plus <clears throat> यहाँ पे जो है आपका क्या लग जाएगा, प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट रूल लग जाएगा तो हमारे पास क्या आएगा, हम फर्स्ट मानते हैं, हम लोगरिथम एक्स को फर्स्ट फंक्शन मानते हैं, ठीक है। तो first function as it is differentiation of second function, ठीक है, डी ओवर डी एक्स और एक्स को हमने क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है, plus second function as it is and differentiation of the first function, clear है। अब देखो यहाँ पे <clears throat> ये हो जाएगा e raise to power sine x और ये होगा डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स, तो ये क्या है आपके पास कॉस एक्स है, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स क्या है हमारे पास, कॉस एक्स है, है ना, प्लस ये हो जाएगा logarithm of x d by d x हमारे पास क्या होगा, वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये होगा लोगरिथम एक्स प्लस एक्स, ठीक है, ये एक्स था और देखो लोगरिथम ऑफ एक्स की हमारे पास डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, वन बाई एक्स होती है, ठीक है। तो इसकी हमारे पास जो डिफ्रेंशिएशन होगी वो क्या हो जाएगी, वन बाई एक्स हो जाएगी। नेक्स्ट केस में d y over d x equal to e raise to power sine x, ठीक है, कॉस ऑफ एक्स प्लस <clears throat> इसको इसके साथ कैंसिल करेंगे तो हमारे पास वन आ जाएगा, ठीक है, और plus limit plus logarithm of function x, ठीक है। तो ये क्या आ गया आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ।